नमस्कार। पिछले टर्न में हमने चर्चा करी थी Bentham एंड हुकर के वर्गीकरण पद्धति के अनुसार डाइकोटिलेडनी में पोलीपेटली पर। डाइकोटिलेडनी अर्थात द्विबीजपत्री। द्विबीजपत्री एक बहुत बड़ा वर्ग है जिसको Bentham एंड हुकर के अनुसार तीन में बांटा गया, पोलीपेटली, GAMOPETALAE, मोनोक्लेमाइडी। इसमें हम सबसे पहले बहुत पहले चर्चा कर चुके हैं मोनोक्लेमाइडी पर। पोलो, पोलीपेटली पर पिछले टर्न में चर्चा करी थी जिसमें पृथक दलीय जो वर्ग है उसको तीन सीरीज में बांटा गया था, थैलेमीफ्लोरी, डिस्कीफ्लोरी और कैलिसीफ्लोरी। आज हम संयुक्त दलीय जो वर्ग है GAMOPETALAE, Bentham एंड हुकर के वर्गीकरण के अनुसार जो बहुत बड़ा वर्ग है उसके अंदर इसमें आने वाली श्रेणी, उनके अंदर ऑर्डर और उनके अंदर फैमिली, वहां तक हम एक डिटेल प्लांट के अंदर चर्चा करेंगे। GAMOPETALAE पर विस्तृत प्लान अनुसार हम वर्णन करने जा रहे हैं। तो इसको जो GAMOPETALAE जो नाम दिया गया, उस GAMOPETALAE का तात्पर्य है कि इसमें जो परिदल पुंज प्राय दो चक्रों में होंगे, आंतरिक चक्र दलाप एवं संयुक्त परिदली होगा। उसमें आने वाली जो तीन श्रेणी है उन पर हम चर्चा करेंगे, उनमें आने वाले ऑर्डर, उनमें आने वाली चर्चा करेंगे। तो GAMOPETALAE का मतलब है कि flowers with both calyx and corolla, petals united, stamens usually a few and attached to corolla. It is divided in three series, Inferae, Heteromery and Bicarpellatae. Inferae का मतलब है अंडाशय इंफीरियर होगा, अधोवर्ती, पुंकेसर संख्या दलपालियों के समान होगी। जो दूसरी सीरीज होगी हेटेरोमेरी, उसमें जो ओवरी है वो प्राय सुपीरियर होगी, अर्थात अंडाशय प्राय उच्चवर्ती और जायंग बाइकार्पली द्विअंडपी होगा। तीसरी जो सबसे बड़ी श्रेणी आएगी बाइकार्पलेटी, जिसमें ओवरी सुपीरियर होगी और गाइनोशियम बाइकार्पली, नाम से स्पष्ट है बाइकार्पली होगा। सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं सीरीज फर्स्ट इन्फेरी, उसमें आने वाले ऑर्डर और फैमिली की। सीरीज इन्फेरी के करैक्टर्स हैं ovary inferior, stamens equal to the lobes of the corolla, rarely fewer. नाम से स्पष्ट है कि इसमें जो ओवरी होगी वो इंफीरियर होगी, अंडाशय अधोवर्ती इंफीरियर ओवरी होगी। इसका मतलब यह हुआ कि इसका जो पुष्प होगा फ्लावर, वो होगा एपिगाइनस। इसमें जो आने वाले गण हैं ऑर्डर, उसमें सबसे पहला ऑर्डर है रूबिएलिस। इसमें जो फ्लावर होगा वो रेगुलर या इरेगुलर, और जो स्टेमेंस है वो एपिपेटलस अर्थात दललग्न होंगे, और अंडाशय बहुकोष्ठीय होगा रूबियस के अंदर। Stamens adnate to the corolla, ovary two locular, loculi one ovule. दो फैमिली इसके अंदर शामिल की गई, जिसमें जो महत्वपूर्ण है वो है रूबिएसी। उसके बाद है सबसे बड़ा सबसे महत्वपूर्ण ऑर्डर एस्ट्रेल्स।
Stamens attached to the corolla, ovary formed of two carpels, unilocular and one ovule. पुष्प नियमित या अनियमित होंगे इसमें, पुंकेसर दललग्न, अंडाशय कोष्ठी बीजांड होगा। एस्ट्रल्स बहुत महत्वपूर्ण गण है जिसको चार Bentham एंड हुकर ने चार फैमिलियां इसमें रखी और सबसे महत्वपूर्ण जो फैमिली है वो है कंपोजिटी, जिसका नाम नया नाम है एस्ट्रेसी। कंपोजिटी ओर्नामेंटल प्लांट की बहुत बड़ी फैमिली है जिसमें सुंदर सजावटी फूल आएंगे। सूरजमुखी हेलियंथस एनस की फैमिली है ये। इसके अंदर zinnia, tagetes, marigold, cosmos, aster, dahlia आदि सुंदर फूलों की फैमिली है कंपोजिटी, जो इसके अंदर आएगी, जिसको एडवांस फैमिली, प्रगत फैमिली के रूप में माना जाता है। तो इसको चार फैमिली में बांटा है एस्ट्रेल्स को, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है कंपोजिटी। उसके बाद तीसरा जो ऑर्डर हम देख रहे हैं वो है Campanales. Its characteristics is stamens generally free from the corolla, ovary 2 to 6 locular, most often many ovulate. पुष्प प्राय अनियमित, कभी-कभी नियमित, ऊपरी जाएंगी, अंडाशय 2 से 6 कोष्ठी होंगे, प्रत्येक कोष्ठ में असंख्य बीजांड होंगे। इसमें तीन फैमिलियां रखी गई है और इसके नाम से ही जो टाइटल फैमिली है वो है कैम्पेनुलेसी, जो हम याद रख सकते हैं। तो ये तीन ऑर्डर हमने देखे, रूबियल्स, एस्ट्रेल्स, के बाद अगला जो ऑर्डर है चौथा वो है Ericales. Stamens double the lobes of the corolla or fewer, usually alternating with them, ovary 2 to multilocular, seeds small, frequently minute. पुष्प प्राय नियमित होंगे, याद हो जाएंगी, पुंकेसर संख्या दलपत्रों से दुगनी होगी, अंडाशय से बहुकोष्ठी हो सकते हैं, प्रत्येक कोष्ठ में बीजांड एक या अधिक होंगे। इसमें जो फैमिली हम देख रहे हैं छह फैमिलियां हैं, लेकिन जो हमें याद रखने लायक फैमिली इसके अंदर है वह है एरिकेसी। बाकी एरिकेसी, वैक्सीनेसी, मोनोट्रोपी, इपिक्रेडी, डाइपिएंसी, लेनोएसी फैमिलियां इसके अंदर आएगी। उसके बाद अगला पांचवा ऑर्डर है Primulales. Stamens equal to and opposite the lobes of the corolla, ovary unilocular with a free central placenta, one to many ovules. पुष्प सामान्यतः नियमित अधोजायंगी, पुंकेसर की संख्या दलपालियों अर्थात कोरोला लोब्स के समान, दलाभिमुख, अंडाशय कोष्ठी यूनिलोकुलर और बीजांडन्यास आधारी या मुक्त स्तंभी इसके अंदर होगा। इसमें जो फैमिली जिसके प्लांट आसानी से उपलब्ध होते हैं, उगते हैं, वो है प्राइमुलेसी, जिसके अंदर एनागेलिस आर्वेंसिस का फ्लावर इसके अंदर आता है। तो प्लम्बिजिनेसी, प्राइमुलेसी, मायरिसिनेसी फैमिली इसके अंदर होगी। प्राइमुलेसी हम याद रख सकते हैं नाम। अगला छठा जो ऑर्डर है वो है Ebenales.
इसमें जो stamens many equal to and opposite the lobes of the corolla और double ovary two to multilocular, seeds a few and large trees और श्रब्स। एबेन्स के अंदर बड़ी फैमिलियां या झाड़ियां आएंगी, हर्ब्स इसमें नहीं है। पुष्प प्राय हो जाएंगी, पुंकेसर की संख्या दल पालियों से अधिक होगी, अंडाशय दो से कोष्ठ होंगे, बड़ी ट्री या श्रब आएंगे। तो जैसे इसमें तीन फैमिली है, सेपोटेसी, एबिनेसी, स्टाइरेसी। इसमें सेपोटेसी फैमिली जो है महत्वपूर्ण है, जिसके अंदर की बड़े प्लांट आएंगे, एबिनेसी के अंदर भी बड़े प्लांट आएंगे। ये तीन ऑर्डर हमने इसमें भी और देखे, एरिकेलिस, प्राइमुलेल्स और एबिनेल्स। इस प्रकार ये हमने जो श्रेणी देखी हेट्रोमेरी, हेट्रोमेरी में तीन गण हमने देखे, एरिकेल्स, प्राइमुलेल्स, एबिनेल्स, और इनके अंदर आने वाली फैमिलियों का हमने डिस्कस किया। अगली जो सीरीज हम देख रहे हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत बड़ी है और अधिकांश जेनरा यही फैमिली कवर, यही सीरीज कवर करती है, वो बाइकार्पिलिटी है। सीरीज थर्ड है बाइकार्पिलिटी, और नाम से स्पष्ट है कि कार्पल्स की संख्या दो होगी generally. Ovary most often superior, stamens equal or fewer than the lobes of the corolla and alternating with them, और कार्पल्स यूजुअली, यूजुअली टू। इसके अंदर अंडाशय प्राय उच्चवर्ती होगा और द्विअंडपी है, प्राय द्विअंडपी, इसीलिए इसको नाम दिया गया इस बड़ी सीरीज को बाइकार्पिलिटी। और इसमें जो हम ऑर्डर देखेंगे जेंशियनलीज, पोलीमोनिलीज, पर्सोनेल्स और लियमियल्स, चार हम देखेंगे। तो सबसे पहले, सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं इसमें है जेंशियनल्स। इसके जो करैक्टर्स हैं, corolla regular, stamens equal to the lobes of the corolla और if fewer usually alternating with petals, leaves generally opposite. इसमें जेंशियलिस में फ्लावर जो हैं वो नियमित हैं, अधोजायांगी है, पुंकेसर दललग्न है, पर्ण प्राय सम्मुख अपोजिट प्रकार की पत्तियां होंगी। इसमें जो फैमिली है, छह फैमिली Bentham एंड हुकर ने अपने वर्गीकरण में जेंशियलिस के अंदर छह फैमिली रखी, जिनके नाम हैं ओलिएसी, सैल्वेडोरेसी, एपोसाइनेसी, एस्क्लिपिएडेसी, लोगेनियसी और जेंशियनेसी। इसमें जो जेंशियनेसी है वो इसका टाइटल फैमिली है, नाम आप याद रख सकते हैं। और साल्वेडोरेसी जो है, जिसमें साल्वेडोरा, जिसका हम सेक्शन भी काटते हैं, साल्वेडोरा ओलियोइडिस, साल्वेडोरा पर्सिका, ये फैमिली है साल्वेडोरेसी। और जो सबसे महत्वपूर्ण दो फैमिली हमें दिखाई दे रही है जो यूजी और पीजी में पढ़ी जाती है, एपोसाइनेसी और एस्क्लिपिएडेसी। एपोसाइनेसी जिसमें नीरियम, थेवेशिया, एलामेंडा इसके अंदर आएँगे, और एस्क्लिपिएडेसी जो कि कैलाट्रोपिस की फैमिली है, एस्क्लिपियास की फैमिली है, कैलाट्रोपिस प्रोसेरिया, कैलाट्रोपिस जाइगेंटिया, तो एस्क्लिपिएडेसी इसके अंदर आएँगे। और यूजी में तो प्रश्न भी पूछा जाता था एपोसाइनेसी में एस्क्लिपिएडेसी में क्या डिफरेंस है, क्योंकि दोनों फैमिली एक ही गण में आ रही है जेंशियनलीज में। समानता तो बहुत सारी है जो भी हमने डिस्कस करी है, लेकिन इनमें कई सारे डिफरेंस भी हैं एपोसाइनेसी में और एस्क्लिपिएडेसी के अंदर, वो पढ़ेंगे। जैसे ट्रांसलेटर नामक संरचना का बनना, पोलिनिया नामक संरचना का बनना, गाइनोस्टिज्म की संरचना का बनना, ये कंडीशन पाई जाएगी एस्क्लिपिएडेसी के अंदर, जो एपोसाइनेसी के अंदर नहीं होगी। तो ये हमने फैमिली देखी, इसके अंदर छह, दो बहुत महत्वपूर्ण है, एपोसाइनेसी, एस्क्लिपिएडेसी। इसके बाद जो अगला ऑर्डर है पोलीमोनियलिस। करैक्टर्स हैं corolla regular, stamens equal to the lobes of the corolla, leaves generally alternate, पुष्प नियमित, अधोजायंगी, पुंकेसर संख्या दलपालियों के समान, दल लग्न पुंकेसर, पर्ण राशि एक से पंचकोष्ठीय और लीव्स जो है एकांतरित अल्टरनेट। पांच फैमिली Bentham एंड हुकर ने पोलीमोनियल्स के अंदर रखी है और इसमें जो फैमिली है वो है पोलीमोनियसी, हाइड्रोफिलेसी, बोरेजिनेसी, कॉन्वोलुलेसी और सोलेनेसी। इसमें जो महत्वपूर्ण है वो है सोलोनेसी और कन्वोलुलेसी। कन्वोलुलेसी जिसमें कन्वोलस आर्वेंसिस, प्लूरिकालिस, आइपोमिया आदि आएँगे, और सोलेनेसी जिसमें सोलेनम नाइग्रम, सोलेनम मेलोंजिना, इस प्रकार के आलू की इनकी फैमिली है। इसके अंदर जो है मेडिसिनल प्लांट भी हैं, ऑर्नामेंटल प्लांट भी हैं, खाने वाले पौधे भी आएँगे सोलेनेसी के अंदर। तो सोलेनेसी और कॉन्वोलेसी एक ही ऑर्डर में रखे जाते हैं और इनमें अंतर भी है, और वो अंतर यूजी लेवल तक पूछा भी जाता है कि डिफ्रेंशिएट करो दोनों को, सोलेनेसी को और कन्वोलुलेसी को। तो ये हमने दो ऑर्डर देखे हैं इस स्लाइड के अंदर, जेंशियनेलिस और पोलीमोनियल्स, ये दोनों महत्व। और अगले जो दो ऑर्डर अब हमें दिखाई दे रहे हैं, पर्सोनेलिस, पर्सोनेल्स और लेमियल्स, जो बहुत सारी फैमिली को शामिल करेंगे वो ऑर्डर दोनों हैं। और इन दोनों में भी अंतर पूछा था, पर्सोनेल्स और लेमियल्स, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। पर्सोनेल्स नाम से स्पष्ट है, पर्सोनेट कोरोला एक प्रकार का, इस प्रकार की इस कंडीशन इनके अंदर होगी। Corolla most often irregular, oblique, posterior stamen less developed than the others, more often reduced to a staminode.
और altogether absent, ovary many ovuled और टू ओव्यूल्ड। पुष्प प्राय एक व्यास सम्मित होंगे। नाम से स्पष्ट है कि two by three, three by two इस प्रकार की कंडीशन आएगी तो पुष्प जो इसमें होगा एक व्यास सम्मित, जाइगोमॉर्फिक। दलपुंज प्राय द्विओष्ठी, जो कोरोला है वो बाइलेबिएट होगा, अपर लिप अब अलग और लोअर लिप अपर ओष्ठ में अलग, निचले ओष्ठ में अलग। तो दलपुंज प्राय द्विओष्ठी है। और पुंकेसर की जो संख्या है वो दलपालियों से कम होगी। यदि चार हैं तो द्विदीर्घी होंगे, इफ फोर देन डाइडायनामस, या फिर दो होंगे संख्या, या तो चार या दो, इस प्रकार की कंडीशन के अंदर पाई जाएगी जनरली। और ये एक बड़ा ऑर्डर है जिसके अंदर बहुत सारी फैमिली हैं, आठ फैमिली हम देख रहे हैं यहाँ पर। स्क्रोफुलेरियसी, ओरोबेंकेसी, लेंटिबुलेरेसी, कोलुमेलिएसी, गेस्नेरियसी, बिग्नोनियसी, पेडेलिनी, एकेंथेसी। ये जो हमने नाम यहाँ पर देख रहे हैं। स्क्रोफुलेरियसी, डॉग फ्लावर इसमें आएँगे, स्क्रोफुलेरिया इसके अंदर है। ओरोबेंकेसी, ओरोबेंकी इसके अंदर आएँगे। लेंटिबुलेरियसी जिसके अंदर की इंसेक्टिवोरस वो शामिल किए गए हैं। कोलुमेलेसी, जेस्नेरेसी, बिग्नोनियसी, बिग्नोनिया शामिल किया गया। तो इसमें जो महत्वपूर्ण हमें ध्यान रखना है, पहले और आखिरी की जो नाम दिए स्क्रोफुलेरियसी एंड एकेंथेसी। और इसका भी यूजी लेवल पे पूछा जाता है स्क्रोफुलेरियसी में और एकेंथेसी में क्या डिफरेंस है। ये दोनों एक ही ऑर्डर पर्सोनेल्स में, लेकिन इनमें कुछ डिफरेंस भी है। जैसे एकेंथेसी एक महत्वपूर्ण है जो प्राय हर विश्वविद्यालय के कोर्स के अंदर फैमिली रखी जाती है एकेंथेसी को। एकेंथेसी की फैमिली में जो प्रकीर्णन होगा वो जेकुलेटर के द्वारा होगा, सीड विद जेकुलेटर, उत्प्रेषक युक्त होगा, इसके अंदर बीज फटेगा, उत्प्रेषक युक्त फैल दूर दूर तक वितरित कर दिया जाएगा। ये विशेषता एकेंथेसी के अंदर। उसके बाद हम जो लास्ट ऑर्डर देख रहे हैं वो है Lamiales. Lamiales corolla most often irregular और oblique, posterior stamen less developed than the others, most frequently frequently reduced to a staminode or absent. Carpels one ovule or with two collateral ovules. Fruit enclosed in the persistent calyx, indehiscent and with one seed or dehiscence into two or four rarely indefinite one-seeded nuts. इस प्रकार का इनके अंदर फल होगा। पर्सोनेलिस के बाद लेमियलिस हम देख रहे हैं, इसमें पुष्प अनियमित हैं, यदा कदा नियमित होंगे। दलपुंज वही कैरेक्टर द्विओष्ठी होगा, अर्थात कोरोला जो है वो बाइलेबिएट है, वही इनके अंदर कंडीशन पाई जाएगी, दो बटा तीन, तीन बटा दो इस प्रकार के होंगे, two by three, three by two, upper lip अलग, लोअर लिप अलग, दो लिप में बटा होगा दलपुंज। पुंकेसर की संख्या चार है या दो होंगे।
यदि चार है तो वही द्विदीर्घी डायडायनामस, और जो ओवरी है वो टू, दो से लेकर चार कोष्ठी होगी। तो ये एक लेमिलिस जिसके अंदर की सुगंध युक्त एरोमेटिक स्मेल वाली फैमिली भी इसके अंदर शामिल की गई है। हम यहाँ पर नाम देख रहे हैं पांच फैमिली के, मायोपोरेनी, सिलेजिनी, वर्बिनेसी, लेबिएटी और प्लेंटिजिनेसी। ये जो हम यहाँ पर नाम देख करके हैं, पांच नाम हम देखेंगे यहाँ पर। इसमें प्लेंटिजिनेसी है, वो एक असंगत कुल एनामोलस फैमिली है यहाँ पर। तो इसमें जो महत्वपूर्ण हमें याद रखना है वो है वर्बिनेसी और लेबिएटी। लेबिएटी जिसका नाम आजकल हम नया नाम हम जानते हैं लेमिएसी। लेबिएटी को नाम पुराना नाम हो गया, नया नाम रखेंगे लेमिएसी। वर्बिनेसी जिसके अंदर वर्बा, वर्बिना, लेंटाना ये प्लांट इसके अंदर आएंगे। और लेबेटी तुलसी की फैमिली है, होली बेसिल फैमिली है, मिंट फैमिली है, पुदीना की फैमिली है, मेंथा की फैमिली। तो इसमें ओसिमम बेसिलिकम, ओसिमम सेंक्टम ये आएंगे, मेंथा इसके अंदर आएगा, मेंथा आर्वेंसिस और ये तो ये एरोमेटिक स्मेल पाई जाएगी वो फैमिली के अंदर। यहाँ भी हम ये बात करना चाहेंगे कि कई विश्वविद्यालयों के अंदर अंतर पूछा जाता है जब वहाँ कोर्स में होती है दोनों फैमिली वर्बिनेसी और लेबिएटी में क्या डिफरेंस है। ये दोनों एक ही ऑर्डर में रखी जाती है लेमिएलिस के अंदर, एक ही गण है दोनों, लेकिन दोनों में डिफरेंस भी हैं कुछ जो वहाँ पर पाए जाएंगे वर्बिनेसी में और लेबिएटी में। तो एक सामान्य फ्लोरा बनाते हैं हमें, हम कहीं फ्लोरा का अध्ययन करें या गार्डन में कहीं घूमें तो लेबिएटी के प्लांट, वर्बिनेसी के प्लांट हमें उगाए जाते हैं, मिल जाते हैं लगे हुए। तो ये हमने देखी बाइकार्पेलेटी सीरीज, सबसे बड़ी सीरीज यही थी जिसमें चार ऑर्डर हैं, जेंशिनेल्स, पोलीमोनेलिस, पर्सोनेल्स और लेमियल्स, चार ऑर्डर हैं इनके अंदर। तो जो हमने देखा कि आखिर के दो हैं पर्सोनेल्स, लेमियल्स, ये जाइगोमॉर्फिक कंडीशन शो करेंगे, ये दोनों लास्ट वाले, ये इनकी विशेषता हो। तो आज हमने अपनी चर्चा में शामिल किया सिर्फ और सिर्फ GAMOPETALAE को, संयुक्त दलीय को। पहले हमने किया था पॉलीपेटली को, पृथक दलीय, उसमें आने वाली तीन सीरीज, उसके अंदर आने वाले ऑर्डर, उनके अंदर फैमिली को। आज हमने शामिल किया GAMOPETALAE, संयुक्त दलीय, जो एडवांस करेक्टर होता है गेमोपेटलस कंडीशन होना, उसकी तीन सीरीज इन्फेरी, हेट्रोमेरी, बाइकार्पेटी, सबसे बाद में रखी गई बाइकार्पेटी। इन तीन सीरीज में आने वाले ऑर्डर, इनमें आने वाली फैमिली और जेनरा की बात भी हमने यहाँ पर शामिल करी। और सबसे लास्ट के अंदर जो रखी गई थी वो थी बाइकार्पेटी, जो सबसे बड़ी श्रेणी है द्विबीजपत्रियों की, वो हमने यहाँ पर डिस्कस करी। तो आज हमारी चर्चा में शामिल रही GAMOPETALAE।